Hello friends, welcome back to my channel. हाजिर हूँ एक नई लव स्टोरी लेकर, रूड बॉय और प्रिंसेस। ये इस ड्रामे के हिंदी एक्सप्लेनेशन का Part-1 है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कहानी की शुरुआत सिन नाम की लड़की से होती है जो पार्लर में रेडी होने के लिए आई होती है। मुझे एक पार्टी में जाना है क्योंकि मुझे एक रिच बॉयफ्रेंड चाहिए। सिन तैयार होकर बाहर आती है और बहुत ज्यादा खुश होती है क्योंकि जब सिन छोटी थी वो एक रिच फैमिली से थी जहां उसके फादर और उसकी स्टेप मदर उसे बहुत ज्यादा प्यार करते थे। लेकिन अचानक से उसके डैड की डेथ के बाद वो दोनों बहुत ही ज्यादा गरीब हो जाते हैं, जिसकी वजह से सिन और उसकी स्टेप मॉम एक रेंट के घर में रहते हैं। सिन रिच बनने के लिए बहुत सारी पार्ट टाइम जॉब करती है और लॉटरी भी खेलती है, लेकिन हार जाती है, जिसकी वजह से वो बहुत ज्यादा परेशान रहती है। सिन अमीर लड़कियों की तरह तैयार होकर एक पार्टी में आ जाती है ताकि उसे एक रिच बॉयफ्रेंड मिल सके। सब लोग उसकी तारीफ किए जा रहे होते हैं क्योंकि वो एक रिच लड़की की तरह दिख रही होती है। तो उसकी सैंडल स्लिप होने की वजह से वो गिरने वाली थी, लेकिन तभी एक हैंडसम सा रिच लड़का आकर उसे संभाल लेता है और अपने साथ टेबल पर ले जाता है, जहां वो अपनी मदर से उसको मिलवाता है। उस लड़की की मोम सिन के लुक की बहुत ज्यादा तारीफें करने लग जाती है, लेकिन तभी वहां पर एक औरत आ जाती है और सिन की ड्रेस को देखकर बोलती है, ये तो मेरी शॉप की रेंटेड ड्रेस है ना, तुमने इसको चुरा लिया और ये पर्स भी मेरा ही है, ये ड्रेस मुझे अभी वापस करो और तुम्हें इसका रेंट भी चुकाना पड़ेगा। सिन स्माइल करने लग जाती है और वहाँ से बाहर की तरफ भाग जाती है, लेकिन वो औरत उसे पकड़ लेती है और उसका पर्स छीन कर बोलती है, ये सैंडल भी मेरे हैं। सिन बोलती है, ये ड्रेस मैं तुम्हें बाद में दे दूंगी, अभी तुम चुप हो जाओ, और सैंडल खोलकर वहाँ से भाग जाती है। नेक्स्ट डे सिन रेस्टोरेंट में आती है। शेफ उससे पूछता है, तुम इतनी जल्दी वापस कैसे आ गई? सिन बोलती है, मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की थी। शेफ बोलता है, यानी कि अब तुम दूसरा प्लान बनाओगी नए बंदे को फंसाने के लिए? सिन बोलती है, नहीं, मुझे जरूर कोई ना कोई रिच लड़का मिलेगा। शेफ रेस्टोरेंट में सिन का सीनियर होता है और सिन भी इस रेस्टोरेंट में एक शेफ है। सिन रात में अपने पैसे काउंट करते हुए बोलती है, जितने भी पैसे अभी मेरे पास है वो सारे पैसे तो उस रेंटेड ड्रेस में चले जाएंगे। पैसे काउंट करने के बाद जब सिन घर पहुंचती है तो घर की मालकिन उसकी स्टेप मोम को लोन और रेंट के लिए धमका रही होती है। तभी वो सिन के पर्स को छीनकर उसमें से उसके पैसे निकालकर अपने आदमियों के साथ वहां से जाने लगती है और जाने से पहले बोलती है, बाकी के पैसे भी तुम जल्दी से दे देना। घर पहुंचने के बाद स्टेप मोम सिन को बोलती है, तुम्हें उसके सामने ज्यादा नहीं बोलना चाहिए था, अगर वो तुम्हें जान से मार देती तो, और बाकी के पैसे हम कैसे देंगे? सिन बोलती है, वो मुझे नहीं मारती, सिर्फ उन्हें पैसे चाहिए थे और ये बात आपको लोन लेने से पहले सोचनी चाहिए थी ना कि पैसे कहाँ से आएंगे। स्टेप मोम बोलती है, मैंने लोशन सेलिंग का नया बिजनेस स्टार्ट किया है। सिन बोलती है, अच्छा तो लोन के पैसे आपने इस बिजनेस में लगा दिए हैं, इसीलिए आपके पास उन्हें पे करने के लिए पैसे नहीं थे। सिन रात को अपने कपड़े धोकर वहाँ से उठती है और उसका पैर फिसल जाता है, लेकिन तभी वहाँ उसका दोस्त दिन आ जाता है जो उसका बहुत ही अच्छा दोस्त होता है और वो सिन को सीक्रेटली लाइक भी करता है। दिन उसे कहता है, इतना सब हो जाने के बाद भी तुम ऐसा क्यों दिखाती हो कि तुम इतना ज्यादा खुश हो? मैंने तुम्हें पहले भी कहा है तुम ये सब करना बंद कर दो। सिन उसे चुप करा देती है, ये सब बोलना बंद करो। रात में सिन रिच बनने के लिए सोच रही होती है और बोलती है, मैं रिच इसलिए नहीं बन पा रही हूँ क्योंकि मेरी लाइफ बस बिल पे करने में ही निकली जा रही है। नेक्स्ट डे सिन एक नए पर्स को देख रही होती है जिसे उसने रेंट पर लिया होता है। तभी वो सामने बिल्डिंग पर लगी न्यूज़ पर फू के बारे में देखती है जो कि गुड लुकिंग, रिच और सिंगल भी है, लेकिन तभी वो एक गड्ढे में गिर जाती है जहाँ से वो निकलने की बहुत कोशिश करती है लेकिन निकल नहीं पा रही थी। तभी वहाँ पर वही गुड लुकिंग रिच मैन फू आ जाता है और उसे गड्ढे से बाहर निकाल लेता है। सिन तो उसे देखकर बहुत ज्यादा खुश हो जाती है। फू पानी लेकर आता है और अपने मुंह पर डाल लेता है। सिन तो बस उसे देखती ही रह जाती है, ये कितना ज्यादा हैंडसम है। नेक्स्ट डे उनकी फोटो सोशल मीडिया पर आ जाती है और लोग उन फोटोज को बहुत ज्यादा पसंद करते हैं। सिन अपनी फ्रेंड के पास जाती है जहां उसकी फ्रेंड उन फोटोज को देखकर बोलती है, आखिरकार तुम्हें एक रिच बॉयफ्रेंड मिल ही गया। रात में सिन अपने फोन में एक पोस्ट देखती है जिससे उसे पता चलता है कल फू अपने यहाँ एक चैरिटी फंक्शन करने वाला है। नेक्स्ट डे सिन प्रिंसेस की तरह तैयार होती है और वो पार्टी में जाती है जहाँ वो फू की मदर को स्टेज पर देखती है जो कि स्टेज पर कुछ बोल रही होती है, जो सुनकर सिन को लगता है कि फू की मदर बहुत ही अच्छी है, लेकिन असल में वो ऐसी नहीं होती। थोड़ी देर बाद सिन को किचन से शेफ के रोने की आवाज आती है। सिन जल्दी से किचन में जाती है और उसे पता चलता है कि शेफ की गर्लफ्रेंड ने उसके साथ चीट किया है, इसीलिए वो बहुत ज्यादा दुख में है। सिन शेफ को समझाने की बहुत ज्यादा कोशिश करती है, अगर तुम ऐसे ही करोगे तो पार्टी के लिए खाना कौन बनाएगा। लेकिन शेफ बहुत ज्यादा दुखी होता है, इसलिए वो सिन की बातों पर जरा भी गौर नहीं करता। ये देखकर सिन खुद ही सारा खाना तैयार करने लग जाती है क्योंकि वो बहुत ही अच्छी शेफ भी होती है। फू जब उसके बनाए फूड को टेस्ट करता है तो उसे बहुत ही ज्यादा पसंद आता है। तभी फू की मदर उसके पास आती है और बताती है, तुम्हें पता है हमारी कॉम्पिटिटर कंपनी ने हमसे 10% ज्यादा बेनिफिट लिया है। इस साल तुमने अगर अपने काम पर अच्छे से फोकस नहीं किया ना तो मैं तुम्हें सीईओ की पोस्ट से हटा दूंगी और किसी और को सीईओ बना दूंगी। दूसरी तरफ शेफ रोते हुए बेहोश हो जाता है जिसे सिन संभाल रही होती है। तभी वहाँ दो आदमी फूड के लिए आते हैं। उन्हें लगता है सिन ने शेफ के साथ कुछ किया है। सिन बोलती है, मैंने कुछ नहीं किया, मैं तो बस संभाल रही थी, और वो वहाँ से भागने लग जाती है। तभी वहाँ सिक्योरिटी गार्ड भी आ जाते हैं जिन्हें देखकर सिन कहती है, अब मैं क्या करूँ। दूसरी तरफ वो सब कुछ कैमरे से देख रहा होता है, लेकिन थोड़ी देर बाद में उसे कुछ भी दिखाई नहीं देता। वो अपना ड्रोन सिन के पीछे भेजता है जिससे सिन बहुत ज्यादा डर जाती है। फू उसे देखकर अपने साथ बैठे आदमी से कहता है, ये लड़की तो सिन है, मैं इसे जानता हूँ। इतनी ही देर में सिन अपने सैंडल से ड्रोन को मारकर वहाँ से घर भाग जाती है, जिसके बाद वो अपनी मदर को सब कुछ बता देती है जो जो उसके साथ पार्टी में हुआ था। तभी बाहर से आवाज आती है, सिन खिड़की से देखती है, वहाँ वो अपनी टीम के साथ बाहर खड़ा होता है। तभी सिन अपनी मदर से बोलती है, आप बाहर जाकर उसे बोलो कि वो लड़की यहाँ नहीं रहती है। उसकी मदर ऐसा ही करती है, लेकिन फू फिर भी चेक करने के लिए घर में आ जाता है और वो सिन को देख लेता है, जिसके बाद वो उसे देखकर भागने लगती है, लेकिन तभी फू सिन को पकड़ लेता है। सिन बोलती है, मैंने कुछ भी नहीं किया है। किचन में शेफ रोते हुए बेहोश हो गया था, मैंने उसे उठाने की बहुत कोशिश की लेकिन वो नहीं उठा। फिर मैंने सोचा कि पार्टी खराब हो जाएगी, इसलिए मैंने खुद ही सारा खाना तैयार कर दिया। वैसे मेरा बनाया हुआ खाना कैसा था? फू बोलता है, वो खाना मेरी लाइफ का सबसे बढ़िया वाला खाना था और मुझे बहुत ही अच्छा लगा। मुझे अच्छे से पता है तुमने कुछ नहीं किया है, इसीलिए मैं तुम्हें शुक्रिया कहने आया हूँ क्योंकि तुमने सही टाइम पर खाना तैयार कर कर पार्टी को बर्बाद होने से बचा लिया था। और उसकी सैंडल उसके पैरों में पहनाने लग जाता है, जिसके बाद वो दोनों बहुत ज्यादा खुश होते हैं। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं सीन अपने दोस्तों के साथ बैठी होती है, वो सब बोल रहे होते हैं, सबसे गुड लुकिंग लड़का तुम्हारे घर सैंडल वापस करने आया था, ये कितना ज्यादा रोमांटिक है ना। लेकिन सिन तो फू को मैसेज कर रही होती है और फू उसके मैसेज का कोई रिप्लाई नहीं देता, जिसकी वजह से सिन बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाती है और अपने फ्रेंड्स को भी दिखाती है, देखो मैंने मैसेज किए हैं लेकिन उसने अभी तक देखा भी नहीं। दूसरी तरफ फू अपनी कार में आने के बाद अपना फोन उठाता है और सिन के मैसेज को देखकर स्माइल करने लग जाता है। फू सिन को कॉल करता है। सिन बोलती है, मैं बाहर रेस्टोरेंट में खाने के लिए जा रही हूँ, क्या तुम भी हमारे साथ आओगे? फू बोलता है, सॉरी, पहले तो मैं बहुत काम में बिजी था, इस वजह से तुम्हारे मैसेज देख नहीं पाया। फोन कटने के बाद उसके फ्रेंड पूछते हैं, क्या वो नहीं आ रहा है? सिन खुश होकर बताती है, वो आ रहा है। दूसरी तरफ सिन की फ्रेंड दिन को बोलती है, मुझे ऐसा लगता है तुम जितना सिन से अच्छे से बात करते हो उतना किसी से नहीं करते, जितना तुम उसके साथ खुश रहते हो किसी के साथ नहीं रहते। उसे खोने से पहले अपनी फीलिंग के बारे में बता दो, वरना अच्छा नहीं होगा। दूसरी तरफ वो अपनी मदर को एक ग्रीक नाम के लड़के से सीईओ बनने की बात करते हुए सुन लेता है। इसके बाद सीन अपनी मदर को बोलता है, क्या मैं सीईओ बनने के लायक नहीं हूँ? उसकी मदर बोलती है, मैंने तुम्हें पहले ही बता दिया था और मैं नहीं चाहती कि मैं तुम्हें सिर्फ मेरा बेटा होने के कारण इस पोस्ट पर रखूं। अगर तुम इस पोस्ट पर रहना चाहते हो तो मुझे साबित कर कर दिखाओ कि तुम इस पोस्ट के लायक हो। नेक्स्ट सीन में दिन अपनी फीलिंग बताने सिन के घर आता है। सिन उसके लिए खाना तैयार करती है। दोनों टेबल पर बैठ जाते हैं। तभी सिन उसे बोलती है, बताओ तुम क्या बोलने आए हो? सिन बोलता है, पहले मैं ये खाना खा लेता हूँ उसके बाद बता दूंगा। लेकिन उसे बताने का मौका ही नहीं मिलता क्योंकि सिन के पास एक कॉल आ जाता है। दूसरी तरफ सिन की स्टेप मोम ही मकान मालकिन को पावर ऑफ अटर्नी के पेपर दे देती है वो जगह बेचने के लिए। लेकिन तभी सिन वहाँ आकर उन पेपर को छीन लेती है और बोलती है, ये तो मेरे रियल सिग्नेचर नहीं है, ये किसने किए हैं? उसकी मदर बोलती है, इस जगह की कीमत 20 मिलियन है, जिससे हम अपना पूरा लोन चुका सकते हैं। सिन बोलती है, मैंने आपको पहले भी कहा था ये डैड की आखिरी निशानी है मेरे पास, इसे मैं नहीं बेचने वाली क्योंकि उन्होंने मुझे ये गिफ्ट में दी थी और मैंने उन्हें प्रॉमिस किया था ये मैं कभी भी बेचूंगी नहीं। ये बोलकर सिन वहाँ से चली जाती है। उसकी मदर मकान मालकिन से माफी मांगने लग जाती है। मकान मालकिन उसका पर्स छीनकर उसका फोन निकाल लेती है और उसमें ऐप डाउनलोड कर देती है ताकि सिन की मोम कहीं पर भी हो तो उसे पता चल जाए। दूसरी तरफ सिन उसी जगह पर एक चेयर पर बैठी होती है। वो उस घर को देख रही होती है। तभी तभी हमें एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है जिसमें सिन के फादर उसे बोलते हैं, ये जगह मैंने इसलिए खरीदी है ताकि इस पर हम एक अच्छा सा रेस्टोरेंट बनाए जिसमें तुम कुक करोगी और मैं काउंटर पर कैश कलेक्ट करूंगा। उसके बाद दोनों बहुत ज्यादा खुश होते हैं। प्रेजेंट में सिन ये सब सोचकर बहुत ज्यादा अपसेट होती है। नेक्स्ट सीन में दिन अपनी प्रॉपर्टी के पेपर सिन को देते हुए बोलता है, इसे बेचकर अपना सारा कर्ज चुका दो। सिन बोलती है, तुम पागल हो गए हो क्या? मैं ये नहीं ले सकती हूँ। ऑलरेडी एज अ दोस्त तुमने मेरी बहुत ज्यादा हेल्प की है। दिन बोलता है, तुम मेरे लिए दोस्त से भी बढ़कर हो। सिन बोलती है, क्या कहना चाहते हो? दिन बात को पलटते हुए कहता है, मैं तुम्हें अपनी एक सच्ची सिस्टर मानता हूँ और मैं तुम्हें बहुत प्यार करता हूँ, इस वजह से मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ। लेकिन सिन उसे ये सब करने से साफ मना कर देती है। नेक्स्ट डे सिन रेस्टोरेंट में जाने के लिए तैयार हो रही होती है। तभी उसकी मदर मकान मालकिन से बचने के लिए सिन के बैग में अपना फोन डाल देती है ताकि मकान मालकिन को उसकी मोम की लोकेशन का पता ना चल पाए। फू सिन को पिक करने के लिए दूर कहीं खड़ा होता है। सिन जल्दी से पहुंचकर कार में बैठ जाती है। फू से पूछता है, तुम मुझे डायरेक्ट अपने घर क्यों नहीं बुलाती? सिन झूठ बोल देती है, वो मेरी हाउसकीपर का घर है, मेरा नहीं, इसलिए मैं तुम्हें वहाँ नहीं बुला सकती। वो दोनों बात उसके बाद वो दोनों रेस्टोरेंट में बैठकर अलग-अलग तरीके का खाना खा रहे होते हैं जिसके बारे में सिन को पहले से पता होता है। सिन फू को उन डिशों का नाम भी बताती जा रही होती है जिससे फू उससे बहुत ज्यादा इम्प्रेस हो जाता है। सिन को रेस्टोरेंट की सारी डिशों के बारे में इसलिए पता होता है क्योंकि वो पहले से ही सारी डिशों को इंटरनेट पर देख कर आई होती है। दूसरी तरफ मकान मालकिन लोन वापस लेने के लिए सिन के घर आती है, लेकिन उसकी मोम छुप जाती है। मकान मालकिन उसे ढूंढ नहीं पाती, इसलिए वो सिन की मोम के फोन की लोकेशन ट्रैक करती है, लेकिन उसकी मोम का फोन तो सिन के बैग में होता है जिसकी वजह से उसकी मोम बच जाती है। दूसरी तरफ सिन और फू साथ में अच्छी अच्छी फोटो क्लिक कर रहे होते हैं। जब सिन अपने बैग में देखती है तो उसे अपनी मोम का फोन दिख जाता है और मैसेज में उसे मकान मालकिन की धमकी। सिन फोन फटाफट से बैग में रख लेती है। तभी सिन देखती है मकान मालकिन अपने आदमियों के साथ रेस्टोरेंट की तरफ ही आ रही होती है। सिन उन्हें देखकर डर जाती है, जिसके बाद वो फू का हाथ पकड़कर टेबल के नीचे बिठा देती है। फू उसे पूछता है, तुम नीचे किस लिए बैठी हो, ये सब क्या कर रही हो? सिन बोलती है, मेरी लिपस्टिक नीचे गिर गई है, प्लीज ढूंढने में हेल्प करो ना। तभी फू अचानक से खड़ा हो जाता है। सिन उसे पकड़कर वापस से नीचे कर देती है और उसका हाथ पकड़कर वहां से भाग जाती है।
लेकिन एक जगह पर रुककर फू उससे पूछ ही लेता है, तुम किससे छुपकर भाग रही हो? सिनू से बोलती है, मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगी, फिलहाल अभी यहाँ से चलो। तभी मकान मालकिन वहाँ आ जाती है और सिन को रोक लेती है। मेरा कर्जा चुकाने के लिए पैसे नहीं है तुम्हारे पास, पर महंगे रेस्टोरेंट में जाने, महंगी ड्रेसेस पहनने के लिए पैसे हैं तुम्हारे पास, और एक रिच लड़की के साथ घूम रही हो, उसे झूठ बोल रही हो कि तुम रिच हो। इतने में दिन वहाँ आ जाता है और मकान मालकिन का हाथ पकड़कर साइड में ले जाता है और उसको पच्चीस हजार दे देता है। बाकी के तुम्हें बाद में मिल जाएंगे, तुम अभी यहाँ से जाओ। दूसरी तरफ वो ये सब देखकर बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है। क्या ये सब कुछ सच था? सिन हाँ बोल देती है। वो बोलता है, तुमने अमीर बनने का ढोंग क्यों किया, मुझसे झूठ क्यों बोला? सिन तो बहुत ज्यादा शर्मिंदा थी, इसलिए उसे सॉरी बोलकर वहाँ से चली जाती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सारांगे बाय बाय।